नमस्ते, मैं हूं sachin goyal और आपका स्वागत करता हूं ekunji चैनल पर। वजन कम करना या वजन घटाना बहुत ही आसान होगा अगर आप ये तीन आसान से काम कर लेंगे जो आज मैं आपको बता रहा हूं। दोस्तों, जब भी weight loss की बात आती है या जो लोग अपनी latakti hui tond को कम करना चाहते हैं तो सबके दिमाग में जो सबसे पहली चीज आती है वो है डाइटिंग। लेकिन सबसे बड़ी मुश्किल ये है कि डाइटिंग का मतलब अक्सर जो समझा जाता है वो ये समझा जाता है कि भूखा रहना। इससे होता क्या है कि एक तो डाइटिंग का नियम आप ज्यादा दिन तक चला नहीं पाते हैं, दूसरा ये कि जैसे ही आप डाइटिंग करना बंद करते हैं वैसे ही फिर से तेजी से आपका वजन बढ़ने लगता है। तो अगर आप सच में अपना वजन घटाना चाहते हैं, बाहर निकला हुआ पेट कम करना चाहते हैं, तो आपको ये समझना होगा कि डाइटिंग का मतलब भूखा रहना या खाना पीना छोड़ देना नहीं होता है, बल्कि आपको ये जानना पड़ेगा कि आपको क्या चीज खानी है और क्या नहीं खानी है। जो चीजें खानी है वो कितनी क्वांटिटी में खानी है, तब आप सच में अपना वजन घटा पाएंगे और उसको हमेशा उसी लेवल पर मेंटेन रख पाएंगे। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको तीन उपाय बताने वाला हूं और जो लोग इस चैनल पर मुझे 2011 से देख रहे हैं उन्होंने नोटिस किया होगा कि तब से आज तक मेरा वजन उतना का उतना ही है, तो आप भी मेरी तरह अपना वजन आसानी से मेंटेन रख सकते हैं। तो चलिए बिना देर के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं इन तीन उपायों के बारे में। तो दोस्तों, वजन कम करने के लिए हर टाइम भूखा रहने और गलत तरीके से डाइटिंग करने से एक बहुत बड़ा नुकसान तो ये होता है कि शरीर में कमजोरी आने लगती है। इसके अलावा बॉडी में विटामिन्स और कई दूसरे न्यूट्रिएंट्स की कमी होने लगती है और कमजोर शरीर आसानी से किसी भी बीमारी की पकड़ में आने लगता है। तो weight loss के चक्कर में हम डाइटिंग के नाम पर अपने शरीर को कमजोर और बीमार बना लेते हैं। तो पहली टिप आज की यही है कि डाइटिंग का मतलब भूखा रहना या खाना पीना छोड़ देना नहीं होता है, बल्कि बॉडी में तेजी से फैट जमा करने वाली चीजों को छोड़कर उनकी जगह हेल्दी फूड को अपनी डाइट में शामिल करना होता है। जैसे आप बहुत ज्यादा घी तेल वाला खाना नहीं खाएं, जिनको सुबह नाश्ते में ब्रेड, अंडा, टोस्ट, बटर वगैरह खाने की आदत पड़ी हुई है, दिन में पिज्ज़ा, बर्गर और कोल्ड ड्रिंक जैसी चीज़ें जो बहुत ज़्यादा वजन बढ़ाती हैं, ये सब खाने पीने की आदत पड़ी हुई है, वो इन सब चीज़ों की जगह अंकुरित अनाज या फ्रेश सीजनल फ्रूट्स खाएं। ड्रिंक में आप भुना हुआ जीरा डालकर छाछ पिएं और जब भी खाना खाएं तो ओवर ईटिंग बिल्कुल नहीं करें। आप देखेंगे कि अपनी डाइट में इतना छोटा सा चेंज करने से ही एक महीने के अंदर अंदर तीन चार किलो वजन आपका कम हो जाएगा। और डाइटिंग के चक्कर में भूखा रहने से जो स्किन लटकने लगती है, शरीर में कमजोरी और थकान रहने लगती है, वो सारी प्रॉब्लम्स भी नहीं होंगी। वजन कम करने के लिए और लटकी हुई तोंद को कम करने के लिए जो दूसरी बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप है वो ये है कि डेली कुछ देर एक्सरसाइज जरूर करनी चाहिए। अब एक्सरसाइज को लेकर भी लोग अक्सर ये समझते हैं कि बहुत मुश्किल काम है या फिर इसके लिए तो जिम जाना पड़ेगा, बहुत मेहनत भी लगेगी, पैसा भी लगेगा, हाथ पैर भी दुखेंगे, लेकिन ऐसा नहीं करना है। आपको सिर्फ इतना करना है कि डेली सिर्फ और सिर्फ आधा घंटा अपनी नॉर्मल स्पीड पर लगातार पैदल चलना है, नॉर्मल वॉक करनी है, साथ में कोई ऐसी हल्की फुल्की एक्सरसाइज कर ली जिससे थोड़ा ब्लड सर्कुलेशन बढ़े, हार्ट की पंपिंग बढ़े और शरीर में जमा चर्बी थोड़ी खर्च हो, थोड़ा पसीना आए।
जैसे 10-15 मिनट साइकिल चला सकते हैं। अगर मोटापे का शिकार बुजुर्ग हैं या बच्चे हैं और ये लोग बाहर सड़क पर जाकर साइकिल नहीं चला सकते तो एक्सरसाइज वाली साइकिल घर में एक जगह रखे रखे ही चला सकते हैं। इससे आपको दो बड़े फायदे होते हैं। एक तो ये कि बॉडी में जो फैट आपके ऑलरेडी जमा है वो बर्न होता है। दूसरा ये कि डेली वॉक या जॉगिंग करने से और साइकिलिंग जैसी एक्सरसाइज करने से आपका मेटाबॉलिज्म सही रहने लगता है। और जब एक बार आपका मेटाबॉलिज्म सही हो जाता है तो फिर आपको पूरी लाइफ में कभी मोटापा आ ही नहीं सकता। इसके अलावा इस तरह की हल्की एक्सरसाइज की आदत जब पड़ जाएगी तो और बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स भी आपको मिलेंगे। आपकी मसल्स स्ट्रांग रहेंगी, आपकी हड्डियां मजबूत रहेंगी और चेहरे पर हमेशा ग्लो बना रहेगा। तीसरा उपाय यह है कि weight loss के लिए आप सप्लीमेंट्स का यूज भी कर सकते हैं। बस इतना सा ध्यान रखें कि जो भी weight loss सप्लीमेंट आप लेने वाले हैं वो नेचुरल हो तो ही बेस्ट है। एक अच्छा weight loss सप्लीमेंट सेलेक्ट करने का आसान सा तरीका यह है कि मार्केट में जो weight loss सप्लीमेंट्स आपके वजन को घटाने का और बाहर निकली हुई तोंद को कम करके फ्लैट करने का दावा करते हैं तो आपको उसके बारे में थोड़ी सी रिसर्च कर लेनी चाहिए, थोड़ी सी जानकारी जुटा लेनी चाहिए। अगर वो सप्लीमेंट किसी अच्छी कंपनी का है, अच्छे ब्रांड का है, तो काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि वो एक अच्छा weight loss सप्लीमेंट हो सकता है, क्योंकि कोई भी ब्रांडेड कंपनी खराब प्रोडक्ट देकर अपना नाम और अपनी वैल्यू खराब नहीं करना चाहेगी। एक सबसे इंपॉर्टेंट बात ये जान लेना ज़रूरी है कि जो इंग्रेडिएंट्स अंदर डाले गए हैं, क्या वो टेस्टेड हैं, क्या वो साइंटिफिकली प्रूवन है। ऐसा ही एक बहुत बढ़िया weight loss सप्लीमेंट आज मैं आपको बता रहा हूँ जो इन सभी बातों पर खरा उतरता है और आपको weight loss करने में भी हेल्प करता है और शरीर में कमजोरी भी नहीं आने देता। इसके यूज से weight loss के बाद स्किन भी नहीं लटकती। जी हाँ दोस्तों, पतंजलि कंपनी का एक बहुत बढ़िया weight loss सप्लीमेंट आता है जिसका नाम है मेदोहरवटी। ये एक नेचुरल सप्लीमेंट है जो कि आपके बॉडी के अंदर बढ़े हुए फैट को कम कर सकता है और आपको वजन घटाने में बहुत हेल्प कर सकता है। ये आपके वात, पित्त, कफ को बैलेंस करता है। ये खाना पचाने की क्रिया को भी ठीक करता है और थायराइड प्रॉब्लम के कारण वजन बढ़ने की प्रॉब्लम को भी कंट्रोल करता है। इसलिए चाहे आपका वजन इस वजह से बढ़ रहा हो कि आपका मेटाबॉलिज्म ठीक नहीं है, या फिर चाहे आपकी पाचन क्रिया ठीक नहीं है, और या फिर थायराइड के कारण वजन बढ़ रहा हो, ये हर तरह से आपके लिए फायदेमंद है। इसके अलावा इसके अंदर बहुत सारे ऐसे इंग्रेडिएंट्स भी हैं जो कि बॉडी के अंदर आपकी आंतों के अंदर जमा फैट को बर्न करके कम कर देते हैं, जिसकी वजह से आपको weight loss करने में काफी ज्यादा हेल्प मिलती है। इसके अंदर त्रिफला, गुग्गुल, कुटकी, बबूल का गोंद और वाइविडंग जैसे कुछ नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि आपकी बॉडी के अंदर फैट लॉस करने के लिए, फैट के एक्यूमुलेशन को रोकने के लिए साइंटिफिकली प्रूवन है। इनमें से वाइविडंग तो ऐसी नेचुरल औषधि है जिसके बारे में आचार्य सुश्रुत ने ayurveda के प्रसिद्ध ग्रंथ सुश्रुत संहिता में इतना कुछ लिखा है कि इसे weight loss, जॉइंट पेन और पेट की हर बीमारी के लिए अमृत भी कहा है। पतंजलि कंपनी की मेदोहर वटी खुद मेरे ब्रदर ने भी यूज की हुई है और इसी पर्सनल एक्सपीरियंस की वजह से मैं ये कह सकता हूँ कि ये पूरी तरह से नेचुरल और सेफ प्रोडक्ट है जिसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। बेस्ट रिजल्ट के लिए इसको दिन में दो बार खाना होता है।
इसकी एक टैबलेट आप दोपहर का खाना खाने से आधा घंटे पहले या खाना खाने के आधा घंटे बाद ले सकते हैं और एक टैबलेट आप रात का खाना खाने से आधा घंटे पहले या खाना खाने के आधा घंटे बाद ले सकते हैं। इसको हल्के गर्म पानी से लेना बेस्ट रहता है। इसके साथ साथ अगर आप एक काम और कर सकते हैं कि दिन भर में आप जब भी पानी पिएं तो हल्का गर्म पानी ही पिएं और पूरे दिन में कम से कम डेढ़ से दो लीटर पानी ज़रूर पिएं, तो आपको इसके रिजल्ट और भी फास्ट मिलेंगे और भी बेस्ट मिलेंगे। तो आप सही तरीके से डाइटिंग करके और फैट बर्न करने वाली कुछ आसान सी एक्सरसाइज डेली करके और साथ में इस तरह के अच्छे नेचुरल weight loss सप्लीमेंट का यूज करके अपना बढ़ा हुआ वजन कम कीजिए। आप इसे फॉलो कीजिए और मेरे इसी तरह के बहुत आसान घरेलू नुस्खे देखते रहने के लिए ekunji चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।